केंद्र से किसानों के साथ चौथी बैठक भी हुई बे नतीजा किसानों ने किया केंद्र सरकार के पांच फसलों पर MSP देने की बात को खारिज सरवन सिंग पंधेर ने कहा 21 फरवरी को करेंगे दिलने चलो मार्च आंदोलन MSP की मांग पर अड़े किसान घर लोटने का नहीं है प्लान नमस्कार में निहादिवेदी और आप देख रहे हैं एन भारत 18 फरवरी को किसानों के साथ बातचीत में केंद्र सरकार ने 5 फसलों पर MSP देने का प्रस्ताव दिया था प्रेस कौनफरेंस में किसान नेता जगजीत सिंग डलेवाल ने कहा कि किसान संगट्नों ने चर्चा करने के बाद सरकार के प्रस्ताव को खारिज कर द दिया है उन्होंने कहा कि किसान 23 फसलों पर MSP मांग कर रहे हैं से पहले भी किसान नेता इसी बात को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे थे लेकिन उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया और अब चौथी बार इसी बात को लेकर जब किसानों के साथ केंद्र सरकार की बात प्रचीत हुई तो सरकार फाक फसलों पर एमसपी देने का प्रस्ताव रखी थी जिसको किसानों ने अस्वी कर दिया था आपको बता दें कि प्रेस कॉंफरेंस में किसान नेता जगजीत सिंग डल्लेवाल ने कहा कि किसान तेइस फसलों पर मैस्पी की मांग कर रही है इसके साथ नेता सरवन सिंग पंधेर ने कहा कि सरकार के मनसूबे हमें दिल्ली कूच करने नहीं देंगे वो किसानों को रोकने की कोशिश करेंगे इसलिए अब हम 21 फरवरी को दिल्ली चलो मार्च निकालेंगे पश्चल जूज के लिए जो नेट होता उसके उपर कभी भी कोई पबंदी नहीं होती हम पंजाब सरकार से भी सबस्ष्ट करेंगे आपके डी सी ने केंदर पे कहने को उपर लिखकर दिया है अथवा या पंजाब सरकार का निनने अभी तक पंजाब सरकार ने सबस्ष्टा नहीं किया है तो यह जो पुल है अगर यह पंजाब में आ रहा है तो आप इसका भी रोध क्यों नहीं करते हैं आप बोलते हम लीगल नक्षा लेंगे तो ले लिजी या आपके आपका अपरिशन हर्याना के साथ मिलकर चल रहा है सपश्टों कीजिए भी क्या हो रहा है तो हम पंजाब सरकार से मांग करेंगे जो हमने बाते उठाइं उनको पश्ट कर दीजी यह बात क्या है किस तरह की है तो ये तरह की बाते हैं पंजाब में NetBand नहीं होना चाहिए मुझे नहीं लगता केंद्र सरकार के पास इतने आधिकार है अगर स्टेश सरकार को पूछ किसानों के साथ केंद्र सरकार के प्रतिनीधियों की चौथी बैठक भी बेनतीजा रही अब सरकार और किसान एक दूसरे के साथ संबाद से समाधान की उम्मीदे कैसे करेंगे ये बड़ा सवाल खड़ा हो गया है जबकि सरकार अपनी कोशिशों को जारी रखना चाह रही है लेकिन किसान नेताओं ने 21 फरवरी को दिली कूच को हरी जंडी देने का फैसला कर लिया है अब बैठक में शामिल होते रहे तमाम बड़े किसान नेताओं ने सरकार के खिलाफ तीखे तेवर दिखाने शुरू कर दिये हैं इसी कड़ी में जगजीत सिंग डल्लेवाल ने कहा हमारी सरकार बाहर से 1,75,000 करोड रुपे का पाम ओयल मंगवाती है वो सभी लोगों के बिमार होने का एहम कारण बनता जा रहा है फिर भी उसे मंगवाया जा रहा है अगर यही पैसा देश के किसानों को तेल बीज फसले उगाने के लिए और उनके उपर MSP की घोशना करे और खरीदी की गारेंटी दी जाये तो उस पैसे से काम चल सकता है उन्होंने फिर से कहा ये जो प्रस्ताव आया है वो किसानों के पक्ष में नहीं आया है हम इस प्रस्ताव को रद करते हैं किसान नेता सरवन सिंग पंधेर ने कहा हमारी मांग वही है कि सरकार देश फसलों पर MSP गैरेंटी कानून बना कर दे उन्होंने आरोप लगाया है कि जब केंद्र सरकार के मंद्रियों के साथ बैठक के लिए जापे हैं तीन तीन घंटे देरी से आते हैं जो की ठीक बात नहीं है किसान मोर्चा ने कहा कि स्वामी नाथन आयोग ने 2006 में अपनी रिपोर्ट में केंद्र सरकार को C2 प्लस 50% के आधार पर MSP देने का सुझाव दिया था बायान में कहा गया था कि इसी के आधार पर तमाम फसलों पर वे MSP की गारेंटी चाहते हैं इसके जरीए किसान अपनी फसल एक फिक्स रेट पर बेज सकेंगे और उन्हें नुकसान भी नहीं उठाना पड़ेगा खिसान मोर्चा ने कहा कि अगर मोधी सरकार विजेपी के वादे को नहीं लागू कर पा रही है तो प्रधान वंतरी इमानदारी से जन्ता को बताएं साथ ही आपको बताते चलें कि C2 प्लस 50% क्या है जिसके आधार पर स्वामी नाथन ने MSP देने का सुझाव दिया था में एटू यानी प्रत्यक्ष लागत जिसमें वीज घाद की नाशक श्रम इधन सिचाई और दूसरा मैथड एटू प्लस एफ एल जिसमें पारिवारिक श्रम इन सभी को जोड़कर जितना लागत लगती है उसका कुल मुल्य और उस पर 50% जोड़कर MSP होता है बयान में कह हो गया है कि इसी के अधार पर तमाम फसलों पर वह MSP की गारेंटी चाहते हैं आंदोलन कारी किसान इसी फॉर्मुले के अधार पर MSP की गारेंटी लागू करने की मांग कर रहे हैं और जब तक उनकी ये मांग पूरी नहीं होती है वो ऐसे ही आंदोलन करते रहेंगे